झारखंड के जिलों का जो सीरीज हमने स्टार्ट किया है, इसी में आज हम लोग देखेंगे hazaribagh जिला के बारे में। hazaribagh जिला का स्थापना 1833 में हुआ है। इसकी अवस्थिति झारखंड के उत्तरी भाग में है। क्षेत्रफल है 3555 वर्ग किलोमीटर और वन क्षेत्रफल है दो हज़ार बासठ वर्ग किलोमीटर। इस जिला का चारों दिशाओं में देखें तो पूरब की ओर कोडरमा जिला, गिरिडीह जिला और बोकारो जिला स्थित है। पश्चिम की ओर चतरा जिला स्थित है, उत्तर की ओर बिहार स्थित है और दक्षिण में रामगढ़ जिला और रांची जिला अवस्थित है। यहाँ की कुल जनसंख्या है सत्रह लाख चौंतीस हज़ार चार सौ पचानबे। पुरुष जनसंख्या है आठ लाख नब्बे हज़ार आठ सौ इक्यासी। महिला जनसंख्या है आठ लाख तियालीस हज़ार छः सौ चौदह। बाल जनसंख्या है दो लाख इक्यासी हज़ार आठ सौ तिरसठ। यहाँ का लिंग अनुपात है नौ सौ सैंतालीस, अर्थात प्रति एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या है नौ सौ सैंतालीस। बाल लिंग अनुपात है नौ सौ तैंतीस। यहाँ का साक्षरता दर है उनहत्तर दशमलव सात पाँच प्रतिशत। पुरुष साक्षरता दर है अस्सी दशमलव जीरो एक प्रतिशत। महिला साक्षरता दर है अंठावन दशमलव नौ पाँच प्रतिशत और यहाँ की जनसंख्या घनत्व है चार सौ अट्ठासी। झारखंड में टोटल पाँच प्रमंडल है। पाँचों प्रमंडल में से hazaribagh जिला उत्तरी छोटानागपुर प्रमंडल के अंतर्गत आता है और यहाँ का मुख्यालय hazaribagh ही है। अनुमंडलों की संख्या दो है, hazaribagh और बरही। प्रखंड सोलह है। प्रखंडों के नाम है केरेडारी, बड़कागांव, कटकमसांडी, चुरचू, hazaribagh सदर, बरही, इचाक, विष्णुगढ़, बरकट्टा, चौपारण, पदमा, टाटीझरिया, डांडी, चलकुसा, दारू और कटकमदाग। यहाँ से प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियों में से है दामोदर नदी। इस नदी का उद्गम लातेहार के चंदवा प्रखंड से हुआ है। इस नदी को देवनाथ, बंगाल का शोक आदि नाम से जाना जाता है। चतरा, hazaribagh, रामगढ़, बोकारो, धनबाद होते हुए ये बंगाल में प्रवेश करती है। इसकी सहायक नदियाँ हैं कोनार, बराकर, बोकारो, जमुनी आदि। प्रमुख नदियों में से है बराकर नदी। इसका उद्गम स्थल उत्तरी छोटनागपुर का पठार से हुआ है और मुहाना है दामोदर नदी, अर्थात दामोदर नदी में ये मिल जाती है। और भी है भैरवी, गरही, टांडवा, ये सब hazaribagh जिला के अंतर्गत आने वाली प्रमुख नदियाँ हैं। hazaribagh जिला में स्थित प्रमुख जलप्रपात है बोकारो जलप्रपात। ये जलप्रपात hazaribagh रोड पर hazaribagh से एक किलोमीटर पहले ही मरंगी गांव में स्थित है। यहाँ पे स्थित गर्म जलकुंड है सूरज कुंड। ये कुंड हजारीबाग जिले में बड़हाथा से दो किलोमीटर की दूर पर स्थित है। यहाँ का तापमान है अट्ठासी दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस। टाइगर प्रपात, ये गर्म जलकुंड हजारीबाग जिले में बराकर नदी पर स्थित है। आगे है कावा और हरहद, ये दोनों भी हजारीबाग जिले में है, दोनों गर्म जलकुंड है। यहाँ पर दो ऐतिहासिक स्मारक है। एक है बादाम का किला। ये किला हजारीबाग शहर से बत्तीस किलोमीटर दूर बादाम नाम का एक जगह है, वहाँ स्थित है। इसका निर्माण रामगढ़ के राजा हेमंत सिंह ने 1642 में करवाया था और राजा हेमंत सिंह ने यहाँ पे एक शिव मंदिर का भी निर्माण करवाया था। दूसरा है पद्मा का किला। ये किला हजारीबाग में नेशनल हाईवे 33 के किनारे पद्मा नाम का एक जगह है, वहाँ पे स्थित है और इस किले का निर्माण पद्मा के महाराजा ने ही करवाया था। किले को अब फिलहाल राज्य सरकार ने पुलिस प्रशिक्षण केंद्र बना दिया है। यहाँ पर स्थित प्रमुख धार्मिक स्थल है शिव मंदिर। ये शिव मंदिर हजारीबाग जिला के बड़कागांव थाना के पास बादाम गांव में स्थित है। बादाम नाम के स्थान पे जो पहाड़ी है वहाँ पे चार गुफा मंदिर है और ये सभी शिव मंदिर है। इनका निर्माण सत्रहवीं सदी के बाद हुआ है। यहाँ निवास करने वाली जनजातियाँ हैं संथाल, मुंडा, खेरवार, लोहरा, खड़िया, भूमिज, महली, चेरो, करमाली, कोरा, परिया, बैगा, सवर, बेदिया। इतने सारी जनजातियाँ मिलके यहाँ पे निवास करती हैं। यहाँ पाए जाने वाले खनिज है फायर क्ले, फेल्सपार, कोयला, चूना पत्थर, अभ्रक, क्वार्ट्ज और पायराइट। यहाँ पर स्थित प्रमुख पर्यटन स्थलों में है हजारीबाग राष्ट्रीय उद्यान। इस राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था। ये क्षेत्रफल एक सौ छियासी दशमलव दो पाँच वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। यहाँ पर तेंदुआ, हिरन, सांभर आदि जानवर पाए जाते हैं। इसके अलावा जो पर्यटन स्थल है उसमें है कोनार डैम, चंद्रपुरा हिरन पार्क, सूरज कुंड। सूरज कुंड के बारे में आप लोगों को पहले ही बता चुकी हूँ, ये एक गर्म जल का कुंड है। दोस्तों आज के वीडियो में इतने ही, फिर मिलेंगे एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रख लें। Thank you.